हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? I hope you all are very well. प्यारे दोस्तों, 2022 का जो एंट्रेंस होने वाला है उसके रिगार्डिंग ये बहुत ही इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है जो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा यूजफुल है। जो बच्चे 2022 में अपना एंट्रेंस देने वाले हैं उन्हें ये बड़े ध्यान से देखना चाहिए और समझना चाहिए कि बदलते हुए वक्त के साथ कैसे परीक्षाओं का स्तर बदल रहा है, कैसे नई चीज़ें जुड़ रही हैं और उस हिसाब से हम कैसे तैयारी करेंगे। ठीक है, सबसे पहले देख लेते हैं centre to hold common test for admission to central universities. अब इसको समझना है। देखिए, नेशनल एजुकेशन पॉलिसी जो यहाँ आपको लिखा हुआ है ना, ये आया था 2020 में, आपको पता होगा। और इसमें ऐसा कहा गया था कि CUCT यानी कॉमन इंटरेस्ट होगा, सॉरी कॉमन एंट्रेंस होगा, पूरे इंडिया की जितनी भी यूनिवर्सिटीज हैं उनको एक साथ एकेडमिक सेशन स्टार्ट करना है, एग्जाम लेना है। और जैसे आप आईआईटी जेईई में देखते हो वैसा ही समझो, एक साथ सबका एग्जाम होगा, रैंक के हिसाब से आप अपना कॉलेज चूज करोगे, वहां जाओगे, काउंसलिंग कराओगे। बहुत सिंपल है और एक बार एग्जाम देना है। इसमें इसके क्या फायदे हैं, CUCT के क्या घाटे हैं, इस पे मैंने एक अलग वीडियो बनाया था, उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। I hope आप देख लोगे उसे। और टेलीग्राम हमारा जरूर ज्वाइन कर लो, क्योंकि जितनी भी फ्री PDF है वो सारा हम टेलीग्राम में देंगे और बाकी जो यूजफुल लिंक्स होते हैं वो आपको टेलीग्राम में मिल जाएगा। टेलीग्राम से आप हमसे WhatsApp से भी जुड़ सकते हो। अगर आप अभी कमेंट करोगे 2022 के तैयारी के लिए तो हम आपको अभी ही बता देते हैं, हमारा जो पेड कोर्स होगा उसका फी अराउंड 1000 रहेगा, है ना, उससे ज़्यादा नहीं रहेगा, तो घबराने की जरूरत नहीं है। और अगर आप सिर्फ एक सब्जेक्ट भी पढ़ना चाहते हो, मान लो आपके जीएस अच्छे हैं तो सिर्फ आप मैथ पढ़ना चाहते हो या इंग्लिश पढ़ना चाहते हो, तो उसकी सेक्शनल फी होगी और वो भी बहुत कम होगी। मतलब मान लो मैथ्स के हमने फी रख दी है साढ़े चार सौ, ऐसा एग्जाम्पल दे रहा हूँ, ठीक है, जिसमें आप सिर्फ जीएस अगर आपका ठीक है तो आप मैथ पढ़ के काम कर सकते हो। चलिए आगे बढ़ते हैं, समझते हैं। तो हमें आप कमेंट जरूर करना, हम आपको WhatsApp का डायरेक्ट लिंक दे देंगे, आप हमसे कांटेक्ट कर सकते हो। फिर से आते हैं इस चीज पे, नेशनल एजुकेशन पॉलिसी में इसकी बात की गई थी 2021-22 सेशन जो अभी चल रहा है इसमें इसको करना था, बट कोविड नाइनटीन के परेशानियों की वजह से ये नहीं हो पाया। फिर अब बात करते हैं, union government has decided to conduct a common entrance test for admission to all central universities in coming academic session 2022 and 23. According to a letter from University Grant Commission यानी UGC, the common university trans entrance test will be conducted by National Testing Agency for admission to all undergraduate and postgraduate courses. ठीक है, CUCET which is envisaged in the National Education Policy 2020 was scheduled in start 2021, जैसे मैंने बताया था, लेकिन वो नहीं स्टार्ट हो पाया था 2021-22 में। तो इस बार ये पक्का स्टार्ट होगा क्योंकि समय से पहले इस बार नोटिसें और बाकी चीजें जारी कर दी गई हैं। ये ऑफिशियल न्यूज है क्योंकि इसमें मीटिंग हुई है। देखिए, in letter dated 26 of November, मतलब कि 26 नवंबर को एक लेटर पब्लिश किया गया था vice chancellor to all 45 central universities including DU, JNU, Jamia, UGC said CUCET will be conducted from academic session 2022 and 23। आपको पता है DU, JMI and Jawaharlal Nehru University, इनमें भी इस बार कॉमन एंट्रेंस नहीं हो पाया था अलॉन्ग विद BHU। तो a meeting was held with the vice chancellor of all the central universities on 22/11/2021 to discuss the recommendation of the committee constituted to draw the modalities and for conducting a common entrance test. After detailed deliberation, it was resolved that the common entrance test for undergraduate and postgraduate courses may be conducted for central universities from, मतलब 2022-23 से ये कंडक्ट किया जाएगा एनटीए के थ्रू। यूजीसी के ज्वाइंट सेक्रेटरी जो हैं Jitendra K Tripathi said in a letter a copy of which was been seen by HT, मतलब हिंदुस्तान टाइम्स ने वो कॉपी देखी, लेटर जो इशू हुआ था उसके रिगार्डिंग, ठीक है। अगला देखते हैं, UGC has advised all central universities to take appropriate measures, मतलब जो भी ये 45 यूनिवर्सिटी है उनको तैयारी तो करनी पड़ेगी। एक कॉमन सॉफ्टवेयर होगा या वेबसाइट होगा जिसपे फॉर्म भरे जाएंगे। जैसे पहले आपने देखा होगा ना, BHU का अलग होता है, JNU का अलग होता है, बट ये सिंपल सा वन स्टेप प्रोसेस होगा। UGC has advised all central universities to take appropriate measures for the conduct of CUCET next year. The commission has also said that private and deemed universities as well as those run by states can opt for through CUCET. ये भी ऑप्ट कर सकते हैं, इनके पास भी ये चांसेस हैं। अब देखिए CUCET computerized exam होगा 13 लैंग्वेज में। इसमें आप देख लो English, Hindi, Gujarati, Assamese, Bengali, Kannada, Malayalam, Marathi, Odia, Punjabi and Tamil, Telugu, Urdu. While the Union Ministry of Education is yet to finalize the modalities, a member of committee created to recommend the modalities of the exam said on condition of anonymity. मतलब उसकी मोडालिटीज का मतलब है क्या प्रोसेस होगा, कैसे कैसे कंडक्ट करना है, किस टाइम से क्या करना है, इसको ही मोडालिटी कहते हैं। Of the two exam said on condition of anonymity, मतलब वो अपना नाम नहीं बताने जाने पे उन्होंने बताया, ऑफिशियल थे। Will have two components, एक तो होगा aptitude test and a subject specific test. इसको मैंने पिछली बार भी समझाया था। एप्टीट्यूड में आपको लैंग्वेज हो सकता है, मैथ रीजनिंग हो सकता है और उसके सिलेबस भी दिए गए हैं। और जो स्पेसिफिक होगा, जैसे मान लो आप आर्ट्स के लिए रहे तो ह्यूमैनिटीज का एक स्पेसिफिक पेपर होगा जिसमें history, polity, geography, current affairs, ये सारे क्वेश्चन रहेंगे। The aptitude part will consist of questions on reading comprehension, यानी कि इंग्लिश या हिंदी, वर्बल एबिलिटी, ये रीजनिंग का पार्ट है, लॉजिकल एंड एनालिटिकल रीजनिंग, है ना। फिर आते हैं जनरल अवेयरनेस, जीए भी है इसमें, general awareness in the current affairs. The second part will be subject specific. अब देखो यहाँ जो ये फर्स्ट पार्ट है ये सबको देना पड़ेगा, आप कोई भी हो ये सबको देना पड़ेगा। और आपको पता है कि हमने रीजनिंग की क्लासेस स्टार्ट कर दी थी और फिर से हम लोग नए बैचेज स्टार्ट करने वाले हैं। सो आपको सारे रिकॉर्डिंग, लेक्चर्स, PDF जो भी चीज़ें होंगी वो आप इंटरैक्टिव क्लास होगा, आप उधर से क्वेश्चन भी अराइज कर सकते हो, अगर नहीं समझ में आया तो पूछ भी सकते हो। The second part will be subject specific, that means based on questions related to streams in which the candidate want to take admission. मतलब जो आपको जैसे बीएससी का देना है तो आप बीएससी के ही क्वेश्चन उसमें आएंगे। The committee has also recommended allowing universities to use a combination of CUCET and class 12 score for admission to. ये भी उन्होंने रिकमेंड किया है कि अगर क्लास 12 के स्कोर मिला सकते हो आप और CUCET का स्कोर, फिर आप दोगे एडमिशन। और ये committee also recommended that CUCET should be conducted twice a year. जैसे आप यूजीसी नेट का एग्जाम के बारे में अगर जानते हो वो साल में दो बार होता है, तो इसमें अगर ये दो बार होगा तो जो बच्चे का अभी नहीं हुआ है छः महीने बाद भी होगा और वो एडमिशन कहीं भी ले सकता है। Officials at several universities DU, JMIA confirmed receiving the letter. DU Vice Chancellor Yogesh Singh, the university has received the communication from the UGC. मतलब DU के जो वाइस चांसलर हैं उनका कहना है कि चिट्ठी मिल गया है और we will place the proposal between before statutory body. ठीक है, अब देखिए DU में तो मेरिट बेस्ड होता है, आपको पता ही है। फिर DU में ये कहा, आ, क्या कहा गया, इसकी मैं लिंक शेयर कर दूंगा, आप डिटेल पढ़ लेना क्योंकि बहुत बड़ा न्यूज़ है। मेन जो चीज़ें थी वो मैंने बता दी। वीडियो को लाइक जरूर करना और कमेंट करके बताना कि आपको और क्या चाहिए। Courses related information, WhatsApp link सब कुछ मैं डिस्क्रिप्शन में कमेंट करोगे दे दूंगा। Thank you so much.